हां तो बच्चो अभी देखने वाले हैं माय मेरा प्यारा घर ठीक है मेरा प्यारा घर यानि सब काइवा ह गर हकीकत में बदल जाए ठीक है यानि Hi, मैं टिंक्व हूँ, यह है मेरा प्यारा सा घर ठीक है, उसके बाद घर में बहुत सारा पार्स होता है, यानि घर के अंदर क्या-का चीज़े पाई जाती है, वो हम लोग देखने वाले ठीक है, तो जैसे कि यह क्या होगे, Drawing Room, यानि बच्चे क्या है, यहाँ पर बै बढ़ा जाता है किचन ठीक है उसके बद्ли का है टैनिंग रूम यहां पर सब परिवार वाले दादा पापा असमे सिश्टर वो गई अंकल लोग Kalau तकल ना, पट्रिवा करते हैं अफकोर्स हम लोग sweet sweet क्या करेंगे sleeping करते हैं यानि हम लोग प्यारी नीन लेते हैं इस bedroom बेडरूम में सोका ठीक है उसके बाद क्या है study room जिसा कि सभी बच्चे क्या करना चाहते हैं पढ़ लेकर अच्छा आदमी बनना चाहते हैं उसके लिए study room होना चाहिए पढ़ने के लिए बच्चे लोग क्या करते हैं पढ़ने के लिए घर पे पढ़ते हैं कोई बाहर पढ़ता है कहीं और पढ़ता है तो कहीं और जिसा कि हर एक बच्चे का study room होना चाहिए ठीक है उसके बाद क्या है store room यानि जो घर का सारा सामान होता है एक room में हमारा जो private room हो जैसा कि घर में हम लोग सुबह सुबह उठते हैं ब्रस करने के लिए जाएंगे तो यहां रहा क्या हो गया ब्रस करने के लिए ट्वालेट हो गया ब्रस करने के लिए यहां पर ट्वालेट करने के लिए जो भी है और बाथिंग करने के लिए सब कुछ यहां पर अवेलेबल ह इस रूम में, ठीक है, do you know, कि आप जानते हो, how many rooms are there in your home, कि आप जानते हो, कि आपके घर में कितने रूम है, name any three things kept in the bathroom, आप ऐसे तीन चीजों का नाम बताओ, जो बातरूम में पड़ा हो, जशा की, यहां पर shower होता है, है न, bucket होता है, water होता है, बहुत कुछ होता है, ठीक है in which room do you sleep, क्या बता सकते हो, आप कौन से room में सोते हो, है न, तो सब चाहते हैं कि हमारा एक प्यारा सा घर होना चाहिए, ठीक है, तो उसके लिए क्या करें, पड़ लिखके, बड़ा आदमी बनिए, पैसा कमाईए, तो प्यारा प्यारा घरा भी बना सकते हो, है न, ठीक है, तो आप इस वीडियों को बार बार देखें, अच्छे से देखें, तभी आपको समय में आएगा, ठीक है,